14 मार्च की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। पंचानबेवें ऑस्कर पुरस्कार 2023 घोषित किए गए हैं। जो प्रश्न आ सकते हैं वो आप लोग देख लीजिए। सर्वाधिक सात पुरस्कार everything everywhere all at once इस मूवी को दिया गया। ई ई ए ए इसको शॉर्ट फॉर्म में जाना जाता है। इस मूवी को ई ई ए ए के रूप में आप देखोगे सोशल मीडिया पे ये फेमस है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का award everything everywhere all at once अर्थात ई ई ए ए को मिला। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का जो अवार्ड मिला इस मूवी के ही निर्देशक हैं डेनियल क्वान व डेनियल शेइनर्ट, इन दोनों को मिला। बेस्ट अभिनेता का, बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड मिला ब्रेंडन फ्रेजर को मिला द वेल मूवी में काम करने के लिए। वहीं बेस्ट अभिनेत्री का जो अवार्ड मिला वो मिशेल योह को everything everywhere all at once movie में काम करने के लिए। भारत के लिए ये एक ऐतिहासिक पल रहा जब भारत में बनी फिल्मों के लिए पहली बार ऐसा हुआ इतिहास में कि ऑस्कर पुरस्कार मिला जो भारतीय प्रोडक्शन की फिल्म के लिए मिला है। पहला बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का नाटू नाटू ट्रिपल आर जो मूवी में ये सॉन्ग था, म्यूज़िक इसका एम एम कीरवानी ने दिया था, लिरिक्स इसका चंद्र बोस ने दिया था। और जो दूसरा जो पुरस्कार है बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का मिला द एलिफेंट विस्पर्स को। इसके निर्माता जो प्रोड्यूसर हैं गुनीत मोगा हैं और इसके निर्देशक हैं Kartiki Gonsalves. Best documentary feature film यहाँ पर मैंने इसलिए लिख दिया कि अगर डॉक्यूमेंट्री आप शब्द देख लोगे तो आप पकड़ लोगे और द एलिफेंट विस्पर्स जो है जल्दबाजी में आप टिक कर दोगे। तो ऐसे में यहाँ प्रश्न फंसा सकता है, ये पूछ सकता है कि बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर फिल्म का अवार्ड किसे मिला, तो बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर फिल्म का award all quiet on the western front को मिला। एक है बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म, वो भारतीय मूवी द एलिफेंट विस्पर्स को मिला, और दूसरा है best documentary feature film all quiet on the western front को मिला। ऑस्कर पुरस्कारों की बात करें तो 16 मई उन्नीस सौ उनतीस को पहली बार ये पुरस्कार दिए गए थे। Motion picture arts and science academy USA के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। लॉस एंजल्स में ये पुरस्कार समारोह आयोजित होता है अक्सर। इसको अकेडमी पुरस्कार भी कहा जाता है। फिल्म जगत में अगर देखा जाए तो इससे बड़ा कोई पुरस्कार नहीं है, ये सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार माना जाता है। भारत के दृष्टि से अगर देखें, इस बार को अगर छोड़ दिया जाए तो पांच बार ऐसा रहा है अर्थात पाँच लोगों को इसके पहले ये अवार्ड मिल चुका है। किसे किसे? पहला भानु अथैया को मिला था। उन्नीस सौ तिरासी में जो इंग्लिश मूवी गांधी आई थी, उसके कॉस्ट्यूम डिज़ाइन के लिए भानु अथैया को मिला था। और पहले भारतीय बने थे ऑस्कर जीतने वाले। सत्यजीत रे दूसरे भारतीय थे जिनको ऑनरेरी लाइफ टाइम अचीवमेंट का ऑस्कर मिला था उन्नीस सौ इक्यानवे में। इनके फ़िल्म जगत में जो योगदान है उसके लिए, किसी फ़िल्म के लिए नहीं मिला था, ध्यान रखिएगा। तीसरे रेसुल पोकुट्टी, चौथे ए आर रहमान और पाँचवें गुलजार थे। इन तीनों लोगों को ही स्लम डॉग मिलेनियर जो 2008 में मूवी आई थी, उसके लिए क्रमशः best sound mixing, best music composer और जो गीतकार, गीत लिखने वाले गुलजार थे, इन तीनों लोगों को मिला था ये पुरस्कार। अब पहली बार ऐसा हुआ है कि एकदम विशुद्ध भारतीय मूवीज को पुरस्कार मिला है। फोस्टर का नियम, जिसको द्वीप प्रभाव भी बोलते हैं, आइसलैंड इफेक्ट भी बोलते हैं, ये किससे संबंधित है पूछ सकता है, तो ये जैव विविधता से संबंधित है। ठीक है, ये जीव विज्ञान की एक अवधारणा है फोस्टर का नियम। इस नियम के अनुसार या आइसलैंड इफेक्ट ये कहता है कि द्वीपों पर बड़े शरीर वाले प्रजातियों में अक्सर कमी आती है और छोटे शरीर वाली प्रजातियों की संख्या में वृद्धि पाई जाती है, वृद्धि देखी जाती है। इस संख्या के घटने और बढ़ने की जो घटना है इसको सम्मिलित रूप से फोस्टर का नियम कहते हैं या द्वीप प्रभाव या इस आइसलैंड इफेक्ट कहते हैं। अभी ये चर्चा में है ये अवधारणा क्योंकि एक रिपोर्ट आई है, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उसने एक रिपोर्ट दी है कि लोगों के आने से, अर्थात लोगों के द्वीपों में बसने से, वहाँ पर घूमने फिरने जो गतिविधियाँ हैं, मानवीय गतिविधियाँ बढ़ने से विलुप्त होने की जो दर है वो दस गुना ज़्यादा बढ़ गई है। किंजल या डैगर, ये अभी हाल ही में काफ़ी चर्चा में रहा, क्यों? रूस ने यूक्रेन पर हमला किया इसके माध्यम से। ये हैं क्या? हाइपरसोनिक मिसाइलें हैं। पूछ लेगा किंजल या डैगर ये क्या है, तो हाइपरसोनिक मिसाइलें हैं। कहाँ की हैं? रूस की हैं। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जो टेस्ट क्रिकेट ट्रॉफी अभी सोलहवीं भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आयोजित हुई, इसमें भारत दो एक से जीत गया ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध। इसमें आपको पता है ऐतिहासिक रहा क्योंकि नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जो ये मैच खेला गया अंतिम मैच, इसमें प्रधानमंत्री मोदी और ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री हैं एंथनी अल्बनीज, ये दोनों भी शामिल हुए थे। भारत इस टूर्नामेंट में जीतने के बाद दसवीं बार इस ट्रॉफी का विजेता बना है। पाँच बार ऑस्ट्रेलिया इस ट्रॉफी को जीता है और एक बार ही केवल ड्रा रहा है ये। मैन ऑफ the series कौन रहा? तो आर अश्विन और रविंद्र जडेजा ये सम्मिलित रूप से मैन ऑफ the series रहे हैं।
भारत लगातार दूसरी बार विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भी पहुँच गया है। ध्यान रखिएगा कि ऑस्ट्रेलिया भी पहले से ही पहुँच चुका है फाइनल में, अब भारत भी फाइनल पहुँच गया। इसके पहले जो पहला फाइनल हुआ था भारत और न्यूजीलैंड के बीच हुआ था, अर्थात जिसमें न्यूजीलैंड जीत गया था और पहला विश्व टेस्ट चैंपियनशिप विजेता भी न्यूजीलैंड बना था। अभी भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य ये मैच होगा फाइनल, और उसमें जो विजेता होगा वो विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का दूसरा विजेता बनेगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।